आज की वीडियों हम दिखाएगे कि मेगा फेक्टरी के अंदर पीनट ना कैसे बनाए जाता है अभी हमारा जो यह रो माटिरियल जो आता है प्रीमियम क्वालिटी नट्स डेली हमारा दस तंड बारा तंड की रिक्वर्मेंट रहती है सिर्फ हम तीस पेटीस और पेटीस साल यहां पर दणा दीख रहे हो यहां पर रिस ओड़गा उससमी न स्किर्टकर कोह माटितिख है यहां पर देख सब्चायर के आ सब करेगी है कोया दाना ऐन जो डेमेज का मात थेख एएपनेया और रिसरी फा यहां पर गीषरे ह जो दाना विनाट होके आया वो इसमें उपर में जाएगा बाद में यह से कन्वेयर द्वारा यह बोस होगा वहाँ अब दिख सकते है हाँ अभी हमने फिक सिस्टम लगाए गया है ताकि हमको मालूम पड़े कि एक जेट फिक सी वोटर रमांट जाए अभी दाना आप देख सकते हो जाया अभी आप देख सकते हो इसका कलर निकल जाएगा अभी के जो डाना वोस होया फाइनली हम यहां पर फिल अप करते और यह जाएगा डायरेक्ट संड लाइट में जाना सुकाने के लिए अभी अमारे पास इंडिया में नंबर वन पूरा ओटोमेटिक लाइन जो किसी के पास पीनेट लाइन में नहीं है फ्रोम वसिंग लाइन टू रोस्टर वी अरविंग फूल ओटोमाइजेशन राइट अभी हम मेन्योली करवा रहे हैं जब तक संलाइट रहता है तब तक हम मेन्योली करते हैं बाकि यह यूजिंग ड्रायर अभी यह प्लेन पीनेट का प्रोड़क्शन लिया जाता है डान के चला बहुत वाइब जान है वह यह पेर वांपीछ जाता है को पहले दान गरम वहां से पीछे से जब रोटेट अपर पर आएगा वहां पर सें में से द्वारा जो और यहां पर उसका मिशार रहता है इसमें वो तक सब निकल जाएगा यहां से, अब देख सकते हैं और यह बाइड़क इसमें जाएगा अभी जो माल वहां से रोस्तों के आया वहां पे डालेंगे ओपर में और इसका फिर्ड से रिसोट करवाएंगे दाकि क्या कोई भी पीनट पट गया है तूट गया है वह सब रिसोट हो जाएगा यह जो भी पीनट जो पाड़ा रहता है स्क्लीट पीनट वह सब इसमें निकल जाएगा यहां से जो माल निकलता है वहम 20 kg के करेट में आगे पेकिंग यूनिट में बेस देए यहां से पेकिंग यूनिट में जाएगा करेट जो रिसोट होके आया है वह 20 kg में लिफ्ट वारा उपर जाएगा और उसमें हम पेकिंग मसीन में डालेंगे ताकि क्या है 5 रूपिया 10 रूपिया 200 ग्राम 180 ग्राम वह सब हम पेकिंग वाइज अलग-अलग केटेगरी में डालेंगे अभी यह जो केरेट आया वह 180 ग्राम में फिलप करें फाइनल पेकिंग के लिए इससा कंटिन्यू चालू रेता है तो यह पाकिंग मशीन आटोमेटिक वहाँ पेकिंग वाइटी ग्राम एज में पूरा वेट करके बाद में जाए अभी यह जो पेकिंट वनएटी ग्राम फिलप होगा उसका फाइनल यहां पे ग्राम एचे एक होगा आप कर दो कर दो कि यहां से जो ब्लांच होके माल आता है वहां पे सोट होके यहां पे हम फ्लेवर्ड पीनट्स के लिए प्लें पीनट इसमें हम फ्लेवरेट करते हैं ब्लेक पेपर है जैसे हिंग जीरा है इसलेट पीनट्स है अभी ब्लेक पेपर अभी यहां पर जो फ्लेवर मिश्चिंग के लिए यहां पर यूज चिया गया है वह कॉटन सीट है ठीक है और पूरे का पूरा इंग जीरा इसमें फ्लेवरेट जोगा कि यहां पे 100 ग्राम फ्लेवर्ड पीनट का प्रोडेक्शन चल रहा है इंग जीरा पीनट एक ग्राम का भी डिफरेंस नहीं रहेगा अंडेट पर्सन मलब जो भी ग्राम सेट करें वही रहेगा तो एक युरेट ग्रामेज के ही साब से वही रहेगा कि यह भी चन्ना डालें पेस की मशिन में इसका 5 रुपीज का घ्राम 5 रुपीज एमर्पी का ठीक हो रहा है ठीक है यह भी एडवांस टेकनोलोजिय है 120 की स्पीट पे यह मशिन चलता है अभी जो फेक निपे माल बना वह आप देख सकते हैं वह रिक्सा में हमारे पास टोटल राजगोर में 20 रिक्सा है ठीक है और यह हमारा पूरा आउटलेट अभी परसन नेचरल है उसमें एक भी परसन कलर और कुछ आटिफिचल कलर रहा है यह होगे 50 प्लस 50 प्लस और में में कौन सी रहती है पीनट साथ कि लोग में हमारा सोल्टेट अच्छा मसाला बलेक पेपर है हमारा चीजी मसाला है और सबसे बढ़ी है पेरी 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 प्रेमियम कोलिटी का ग्राउंट से यह 24 काउन का माल आता है और सबसे बड़ा आप देख सकते हो पूरा बड़ा काउन का माल आएगा यह आपको कहीं पे मिलेगा नहीं इसराहिल से अगर किसी को बाइ करना हो तो हम एमेजोन पे भी है फ्लिप काट में भी है सब ओन लाइ लाचना सब मिल जाएगा अगर किसी को फेरेंट चैसी चाहिए हमारी डाइमेंड की तो बीलो नंबर आप कोंटेक्ट कीजिए ठीक है ओके